नमस्कार प्रिय किसान साथियों, welcome to our YouTube channel Vantika Tech. आज हम आपके साथ मूंग की कुछ उन्नत वैरायटियों की जानकारी साझा करेंगे। हम आशा करते हैं कि आपको जानकारी पसंद आएगी। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें ताकि आने वाले समय में ऐसी ही कुछ कृषि से जुड़ी उन्नत जानकारी आपको समय पर मिलती रहे। तो चलिए आज बात करते हैं। मूंग एक बहुत ही महत्वपूर्ण फसल है जो कि कम पानी वाले क्षेत्रों में लगाई जाती है। इसके अंदर खर्च भी बहुत कम आता है और उत्पादन भी अच्छा हो जाता है। किसान साथियों, वैसे तो बहुत सारी वैरायटियाँ होती हैं अलग अलग फसलों की, लेकिन हम आपके साथ कुछ पसंदीदा और उत्तम किस्म की मूंग की वैरायटी लेकर आए हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमारी वैरायटी है pusa vishal. यह बहुत अच्छी वैरायटी है। इसका दाना मोटा और चमकदार है, जो कि दो सीज़न में लगाई जा सकती है। अगर हम स्प्रिंग सीज़न की बात करें तो लगभग पैंसठ से सत्तर दिन में यह वैरायटी तैयार हो जाती है। वहीं गर्मी के अंदर ये वैरायटी लगभग साठ से पैंसठ दिन में तैयार हो जाती है। इसके अंदर पीला मोज़ेक जैसी भी बीमारी नहीं आती है और इसका उत्पादन भी अच्छा है। बारह से तेरह क्विंटल प्रति हेक्टेयर की दर से निकल जाता है। अगर इसके एरिया की बात की जाए तो पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश और राजस्थान के अंदर ये वैरायटी लगाई जा सकती है। वहाँ पर इसका उत्पादन अच्छा निकलता है। दूसरी हमारी वैरायटी है, ये भी पूसा की है, पूसा पचानवे इकतीस। ये भी बहुत अच्छी वैरायटी है। इसके अंदर भी पीले मोज़ेक जैसी प्रॉब्लम नहीं आती है और साठ से पैंसठ दिन में ये वैरायटी तैयार हो जाती है। इसका उत्पादन भी लगभग बारह से तेरह क्विंटल प्रति हेक्टेयर की दर से निकल जाता है। अगर इसके एरिया की बात करें तो यह लगभग पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, राजस्थान और कुछ प्लेन एरिया हिमाचल प्रदेश के अंदर लगाई जा सकती है। वहीं अगर हम इन क्षेत्रों के अंदर अगली वैरायटी की बात करें तो किसान साथी एम एच चार सौ इक्कीस इस वैरायटी को भी लगा सकते हैं। ये वैरायटी भी अच्छी वैरायटी है। इसके अंदर भी पीले मोज़ेक जैसी प्रॉब्लम नहीं आती है और कुछ हद तक ये वैरायटी नई है। ये वैरायटी लगभग दस से बारह क्विंटल प्रति हेक्टेयर की दर से निकल जाती है और साठ दिन में ये वैरायटी पककर तैयार हो जाती है, जो कि हरियाणा, पंजाब, दिल्ली, वेस्टर्न उत्तर प्रदेश के अंदर लगाई जा सकती है। अब हम बात करते हैं हमारी अगली वैरायटी की, जो कि है Pant moong तीन चार पाँच। अगर हम Pant moong तीन की बात करें तो ये लगभग पिचहत्तर से पिचासी दिन में तैयार हो जाता है। वहीं Pant moong चार और पाँच लगभग पैंसठ से सत्तर दिन में तैयार हो जाता है। इसके अंदर भी पीला मोज़ेक वायरस जैसी प्रॉब्लम नहीं आती है और ये बहुत अच्छी वैरायटी है। इनका उत्पादन भी अच्छा निकलता है, जो कि बारह से पंद्रह क्विंटल प्रति हेक्टेयर की दर से निकल जाता है।
अगर पंथ मूंग के लगाने की बात करें तो सबसे अच्छा स्थान इनके लिए उत्तर प्रदेश माना गया है। तो उत्तर प्रदेश के किसान साथी पंथ मूंग की वैरायटी लगा सकते हैं। आप पंथ मूंग चार या पाँच की वैरायटी लगाएं, वो ज़्यादा अच्छी है एज़ कंपेयर टू Pant moong तीन। हमारी अगली वैरायटी है, हमारी अगली वैरायटी एम एल एक सौ इकतीस। ये भी वैरायटी अच्छी है जिसका मध्यम साइज सीड है और इसके अंदर भी पीला मोज़ेक वायरस जैसी प्रॉब्लम नहीं आती है। ये वैरायटी लगभग पैंसठ से सत्तर दिन में तैयार हो जाती है और अगर इसके उत्पादन की बात करें तो लगभग आठ से दस क्विंटल प्रति हेक्टेयर की दर से निकल जाता है। ये वैरायटी मध्य प्रदेश के किसानों के लिए बहुत अच्छी है। हमारी अगली वैरायटी भी मध्य प्रदेश के किसानों के लिए है, जो कि है टी ए आर एम वन। ये भी बहुत अच्छी वैरायटी है, लेकिन ये वैरायटी थोड़ा सा समय फालतू लेती है, तो वहीं इसका उत्पादन भी थोड़ा अच्छा है। ये वैरायटी लगभग रबी सीजन के अंदर, या हम बोल सकते हैं कि सर्दियों के अंदर इस वैरायटी को किसान साथी लगा सकते हैं। इस वैरायटी के अंदर लगभग बारह से तेरह क्विंटल का उत्पादन किसान साथियों को मिल जाता है। और अगर इसकी बात करें हम कि कितने दिन में तैयार हो जाती है, तो ये वैरायटी लगभग अस्सी से पचासी दिन तैयार होने में ले लेती है। हमारी अगली वैरायटी भी मध्य प्रदेश के किसानों के लिए है, जो कि है मालविया ज्योति। ये भी अच्छी वैरायटी है जो कि कम समय में तैयार हो जाती है, लगभग साठ से पैंसठ दिन में ये वैरायटी तैयार हो जाती है। वहीं इसका उत्पादन भी अच्छा है, जो कि बारह से तेरह क्विंटल प्रति हेक्टेयर की दर से निकल जाता है। हमारी अगली वैरायटी है वो है जवाहर मूंग सात सौ इक्कीस। ये भी अच्छी वैरायटी है। ये अगर एक पर्टिकुलर एरिया के अंदर हम बात करें तो लगभग झाबुआ रीजन मध्य प्रदेश के अंदर इस वैरायटी को लगाया जाता है और वहाँ के लिए ये वैरायटी सर्वोत्तम मानी गई है। इस वैरायटी का उत्पादन की अगर हम बात करें तो लगभग बारह से चौदह क्विंटल प्रति हेक्टेयर की दर से निकल जाता है। वहीं ये वैरायटी सत्तर से पचहत्तर दिन में पककर तैयार हो जाती है। अब हम बात करते हैं कुछ ऐसी वैरायटी की जो कि महाराष्ट्र के अंदर लगाई जाती है। वो वैरायटी है उत्कर्ष के एम ग्यारह पाँच सौ चौरासी। ये भी बहुत अच्छी वैरायटी है जो कि साठ से पैंसठ दिन में तैयार हो जाती है और बारह से तेरह क्विंटल तक का उत्पादन देती है। इसके अंदर भी येलो मोज़ेक जैसी प्रॉब्लम नहीं आती है। हमारी अगली वैरायटी है जो कि तेलंगाना के किसानों के लिए हम बताने जा रहे हैं। उस वैरायटी का नाम है यदारी डब्ल्यू जी जी बयालीस। ये वैरायटी तेलंगाना के अंदर सभी रीजन के अंदर लगाई जा सकती है, जो कि पचास से साठ दिन में तैयार हो जाती है और दस से बारह क्विंटल तक इसका उत्पादन निकल जाता है। वहीं इसको वहीं किसान साथी एम जी जी तीन सौ इक्यावन को भी लगा सकते हैं, जो कि पचहत्तर दिन में तैयार होती है और बारह से चौदह क्विंटल उत्पादन देती है। ये भी तेलंगाना के लिए है। हमारी अगली वैरायटी है जो कि है डी जी जी वी टू. ये कर्नाटका के अंदर खरीफ सीजन के अंदर लगाई जाती है, जो कि सत्तर से पचहत्तर दिन के अंदर तैयार हो जाती है। इस वैरायटी की ये खास बात है कि ये वैरायटी मशीन की कटाई के लिए बहुत अच्छी है और साथ में इसका उत्पादन भी थोड़ा अच्छा है, जो कि 11 से 14 क्विंटल तक निकल जाता है। हमारी अगली और अंतिम वैरायटी है एच यू एम सोलह, जिसको मालवीय जनकल्याणिनी के नाम से भी जाना जाता है, जो कि उत्तर प्रदेश, बिहार और पश्चिम बंगाल के किसानों के लिए अच्छी है। इसके अंदर कई प्रकार की बीमारियां नहीं आती हैं। साथ में इसका उत्पादन 13 से 15 क्विंटल तक निकल जाता है, जबकि यह वैरायटी लगभग सिर्फ 55 से 60 दिन में पककर तैयार हो जाती है। ये थी आज की हमारी moong variety से जुड़ी कुछ जानकारी। अगर आपको पसंद आए तो हमें लाइक करके ज़रूर बताएं। आप हमें कमेंट करके भी बता सकते हैं कि आपको कौन सी वैरायटी सबसे अच्छी लगी और आप कौन सी वैरायटी लगाते हैं। धन्यवाद।